Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम करने वाले हैं टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस हमने ऑलरेडी कर लिए थे, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। उसके आगे हम नेक्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन करने वाले हैं। हर एक सेशन में हम ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी तक आपने सेशन नहीं देखे, हमने पाँच सेशन ऑलरेडी कर लिए हैं, तो नहीं देखे तो अभी भी देख सकते हैं यूट्यूब चैनल पे जाकर और Playlist वहाँ पे खोल कर आप देख सकते हैं। ये अपना आज सिक्स्थ सेशन है, पाँच सेशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज question number one zero one है, which of the following braking method save energy. ठीक है, कौन सा ब्रेकिंग मेथड ऐसा जो एनर्जी सेव करता है? आपके पास कितने ब्रेकिंग मेथड्स होते हैं देख लो। ऑप्शन दे रखे हैं regenerative braking, plugging, dynamic braking and resistor braking. तो इसमें से ऐसा कौन सा मेथड है जो एनर्जी सेव करता है? तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रीजनरेटिव ब्रेकिंग सेव्स एनर्जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं one zero two, for eliminating six seventh harmonic from generated E M F in alternator the fractional pitch must be. किसी भी टाइप ऑफ हार्मोनिक्स को एलिमिनेट करने के लिए हमारा फ्रैक्शनल पिच जो है कितनी होनी चाहिए? तो इसका एक फॉर्मूला होता है आपका N minus one upon N करके। ठीक है, एन क्या है आपका नंबर ऑफ हार्मोनिक्स, कौन सी हार्मोनिक है। सेवन्थ हार्मोनिक को एलिमिनेट करना है तो seven minus one six upon में एन आपका हो जाएगा सेवन। तो फ्रैक्शनल पिच कितनी होनी चाहिए आपकी six by seven of full pitch होना चाहिए। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पे फिफ्थ हार्मोनिक्स होता तो five minus one by five करते। इसी तरह से किसी भी हार्मोनिक्स को एलिमिनेट करना है तो आपको फ्रैक्शनल पिच कितनी होनी चाहिए वो इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं आप, N minus one upon N. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं one zero three, in synchronous motor V curve is a graph of. Synchronous motor के अंदर वी कर्व होता है, एक इन्वर्टेड वी कर्व होता है, तो ये किस चीज़ के ग्राफ होते हैं? तो ये काफ़ी बार हमने पढ़ लिए हैं इन सिंक्रोनस मोटर की, जो सिंक्रोनस मशीन की हमने एमसीक्यू सीरीज करी है उसमें पढ़ चुके हैं। तो वी कर्व जो होता है वो किसका होता है? Armature current versus field current के बीच में होता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं one zero four, stray loss is equal to. Stray losses जो है किसको बोलते हैं? काफ़ी बार लोगों ने ये टर्म नहीं सुनी होती है। तो स्ट्रे लॉसेस जो होते हैं mechanical losses and iron losses को मिलाकर बोलते हैं। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। स्ट्रे लॉसेस होते हैं, इनको हम वेरिएबल लॉसेस भी बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका one zero five, the power factor of the arc in circuit breaker is. Circuit breaker में जो आर्क प्रोड्यूस होती है उसका पावर फैक्टर कितना होता है? तो ऑलवेज यूनिटी होता है कि आर्क हमारी रजिस्टिव होती है। ठीक है, रेजिस्टेंस पे ही डिपेंड कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one zero six, the relay which is most sensitive to power swing is.
कौन सी रिले ऐसी है जो पावर स्विंग से मोस्ट सेंसिटिव है? अब ये दो तरह का क्वेश्चन आता है, हम जब भी पावर स्विंग का देखते हैं तो डायरेक्ट हम लगा देते हैं महो रिले, लेकिन महो रिले क्या होती है, पावर स्विंग्स के केस में सबसे ज़्यादा यूज की जाती है क्योंकि ये अनअफेक्टेड होती है, ठीक है, अफेक्ट नहीं होती पावर स्विंग्स से, इसलिए हम महो रिले को यूज करते हैं। यहाँ पूछा है कौन सी रिले सबसे ज़्यादा सेंसिटिव है। सेंसिटिव का मतलब है कि ऐसी कौन सी रिले है जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट होती है पावर स्विंग से, तो ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, रिएक्टेंस रिले जो होती है is most sensitive to power swings, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 107, switching surges are, switching surge क्या होते हैं आपके, शॉर्ट ड्यूरेशन ट्रांजिएंट वोल्टेज होते हैं, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफ़ी छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं और हमें याद भी नहीं रहते, तो आपको तो दिमाग में रखना है और कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं उससे पहले वीडियो ज़रूर देख लेना है। 108 है, merge price protection is employed for protection of, तो मर्ज प्राइस प्रोटेक्शन जो होता है वो आपका किस लिए यूज़ में लेते हैं, काफ़ी वेल नोन जो है स्कीम है प्रोटेक्शन की, तो इसे हम लेते हैं प्रोटेक्शन ऑफ अल्टरनेटर्स के लिए। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। परसेंटेज डिफरेंशियल होता है, मर्ज प्राइस होता है, बायस्ड इस तरह से, तो ये एक ही होते हैं सारे। 109 है, back E M F in a D C motor is zero. Back E M F जो होता है डीसी मोटर में वो जीरो कब होता है, तो ऑप्शन दे रखे हैं फुल लोड पे, at the moment of starting, at half the full load, at one fourth of the full load. तो आपको पता होना चाहिए डीसी मोटर जो होती है, मोटर जो होती है उसके अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है हमारी वो क्या होता है, बैक ईएमएफ। जब तक बैक ईएमएफ जनरेट नहीं होता है मोटर कोई काम की नहीं होती है। तो डीसी मोटर में बैक ईएमएफ जीरो कब हो सकता है, जब हम उसे स्टार्ट कर रहे होते हैं, ठीक है, at the moment of starting back EMF zero होता है, लेकिन जैसे स्टार्ट करने लगते हैं बैक ईएमएफ डेवलप हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one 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 zero, which of the following motors can convert an electrical signals signal into an angular displacement of the shaft. Option दे रखिए आपके पास three phase induction motor, series motor, stepper motor and shunt motor. तो ऐसी कौन सी मोटर है जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल को एंगुलर डिस्प्लेसमेंट में कन्वर्ट करती है आपकी, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्टेपर मोटर जो होती है वही ये काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 111, a programmable unijunction transistor is improved version of. Program programmable unijunction transistor जो होता है वो किसका इम्प्रूव्ड वर्जन होता है, ये पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से क्वेश्चन है, इस तरह के काफ़ी बार पूछे जाते हैं। जैसे आपका आईजीबीटी के बारे में भी पूछा जाता है, बीजेटी के बारे में भी पूछा जाता है कि ये एक मॉड्यूलेटेड टाइप का जो होता है उसको क्या बोलते हैं या किसका वर्जन होता है वो आईजीबीटी के लिए। इसके अंदर पूछा आपको प्रोग्रामेबल यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर, तो आपको समझ सोचोगे कि यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर तो हमें पता है, प्रोग्रामेबल क्या होता है, ये इसका मतलब कुछ और ही होता होगा, लेकिन ये किसका वर्जन है आपका यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर का ही इम्प्रूव्ड वर्जन है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है one one two, which of the following is not a frequency domain specification. आप ऑप्शन दे रखे हैं गेन मार्जिन, गेन मार्जिन और फेज मार्जिन हम कब निकालते हैं, इन वो फ्रीक्वेंसी डोमेन के अंदर ही निकालते हैं। अगला दे रखा है आपका मैक्सिमम ओवरशूट, मैक्सिमम ओवरशूट किसमें निकालते हैं, जब टाइम डोमेन रिस्पॉन्स देख रहे होते हैं वहाँ पे हमारा मैक्सिमम ओवरशूट आता है। नेक्स्ट है आपका फेज मार्जिन, फेज मार्जिन भी हम फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स में निकालते हैं। आपको पता है फेज क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी, गेन और क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी, ये सब पे ही आपके फेज मार्जिन और गेन मार्जिन मिलते हैं। अगला है आपका रेजोनेंट पीक, तो ये भी फ्रीक्वेंसी के केस में होता है। तो मैक्सिमम ओवरशूट ऑप्शन बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपका फ्रीक्वेंसी डोमेन स्पेसिफिकेशन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं one one three, a two port network is said to be reciprocal if and only if. तो आपको पता है जेड पैरामीटर दे रखे हैं रेसिप्रोसिटी की क्या आपके पास कंडीशन होती है, तो रेसिप्रोसिटी के केस में Z one two equal to Z two one होता है, काफ़ी ईजी है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसे ही सारे पैरामीटर जो भी हैं उन सबकी याद रखनी है। ए डायनेमोमीटर टाइप, दो बार टाइप हो गया है, a dynamometer type instrument indicates value of AC current oblique voltage to be measured. तो डायनामोमीटर टाइप आपका इंस्ट्रूमेंट जो होता है वो कौन सी वैल्यू को मेजर करता है, ऑप्शन है average, instantaneous, maximum and RMS. तो डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट जो होता है वो आरएमएस वैल्यू मेजर करता है, तो सबको पता होगा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one one five, in a two watt meter method of three phase power measurement the two watt meters indicate equal reading at. Two watt meter measurement का मेथड होता है हमारा, थ्री फेज पावर मेजरमेंट के लिए हम two watt meter method use में लेते हैं। तो वो दोनों वोट मीटर इक्वल रीडिंग कब इंडिकेट करते हैं, एक तो ये क्वेश्चन है आपका, एक ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि टू वोट मीटर्स जिनकी रीडिंग इक्वल है तो एंगल क्या होगा, ठीक है, पावर फैक्टर क्या होगा, इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो दोनों वोट मीटर की अगर रीडिंग्स जो है इक्वल है, जैसे वन वन है या जीरो जीरो है या कुछ भी है, तो वो एंगल क्या होगा आपका, जीरो डिग्री पे आपकी दोनों वोट मीटर की रीडिंग इक्वल होती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। और पावर मेजरमेंट मेथड का आपको पावर फैक्टर निकालने का फॉर्मूला पता होगा, cos of tan inverse under नहीं, cos inverse tan of under root three P one minus P two upon P one plus P two आपके यहाँ पे जो है आ जाती है इसकी रीडिंग, तो वहाँ से आप निकाल सकते हैं, इक्वल रख दीजिए कितना एंगल आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं one one six, the negative feedback in an amplifier leads to which one of the following. जब नेगेटिव फीडबैक हम यूज़ कर रहे होते हैं और पॉजिटिव फीडबैक यूज़ करते हैं तो क्या-क्या बेनिफिट होते हैं और क्या-क्या डिसएडवांटेज होते हैं। तो नेगेटिव फीडबैक में पता है आपको बैंडविड्थ आपकी बढ़ जाती है और गेन जो है डिक्रीज हो जाता है। तो ऑप्शन देखते हैं, increase in current gain, decrease in voltage gain, increase in voltage gain, decrease in bandwidth. तो ये गलत है आपका, ये भी गलत है, ये भी गलत है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, decrease in voltage gain.
नेक्स्ट क्वेश्चन है one one seven, three resistance each of R ohm are connected in delta, its equivalent star will comprise three resistance each of value. तीन रेजिस्टेंस है आपके डेल्टा में कनेक्टेड है, इसको आपको क्या करना है, स्टार में कन्वर्ट करना है सेम वैल्यू के। ये वाले जो है सेम वैल्यू के रेजिस्टेंस है, तो इसको स्टार में करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो आपको मैंने बताया डेल्टा से स्टार करते हैं तो आर बाई थ्री हो जाता है, और अगर स्टार से डेल्टा करते हैं तो थ्री आर हो जाता है, तो डेल्टा से स्टार करेंगे तो आपका R by three option C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a moving coil galvanometer is made into DC ammeter by connecting. एक मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर है आपके पास, उसको अगर डीसी मीटर डीसी एमीटर में कन्वर्ट करना है तो आप क्या करेंगे, तो किसी भी मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर को अगर डीसी एमीटर में कन्वर्ट कर रहे होते हैं तो एक लो रेजिस्टेंस कनेक्ट कर देते हैं अक्रॉस द मीटर, तो ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, a low resistance across the meter. Next question है आपका one one nine, if temperature increases then conductivity of semiconductor is. अब आपको पता है कि आपका टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो कंडक्टिविटी के साथ क्या होता है, कोई एक ऐसा टेम्परेचर आता है जब आपका कंडक्टर जो है सुपर कंडक्टर बन जाता है, सुपर कंडक्टिविटी बोलते हैं, तो वो आप ध्यान में रख के इसका आंसर दे सकते हैं। जब टेम्परेचर आपका इंक्रीज होता है तो कंडक्टिविटी ऑब्वियसली आपकी इंक्रीज होती है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ampere second could be the unit of. तो एम्पियर सेकेंड जो होता है आपका किसकी यूनिट होती है, चार्ज की यूनिट होती है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। वन ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ पे हमारे हो गए हैं, हंड्रेड क्वेश्चन हमने ऑलरेडी कर लिए थे, ये सिक्स सेशन है, अगर आपने नहीं देखे हैं पहले वीडियोस तो देख सकते हैं जाकर। और अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाले वीडियोज़ के लिए बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you so much and have a nice day.